नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। दोस्तों, हमने लास्ट वीडियो में डिस्कशन किया था कि यहाँ पर जो है एफ I eyes लोग जो हैं वो शॉर्ट पोजीशंस रोल ओवर कर रहे हैं और लॉन्ग पोजीशंस को क्लोज कर रहे हैं। हालांकि हमने ये भी डिस्कशन किया था कि अभी जो नया डाटा बनेगा वो अगस्त सीरीज़ का जो बनेगा वो नया एक्सपायरी में नए दिन से शुरुआत होगी, तो हम उसको देखेंगे, उसके बेसिस के ऊपर हम पता लगाएंगे कि यहाँ पर मार्केट के अंदर क्या करने की कोशिश की जा रही है, बड़े प्लेयर के बड़े प्लेयर का व्यू क्या है। तो दोस्तों, आज हम नई एक्सपायरी चालू हो चुकी है अगस्त सीरीज़ की, तो हम देखेंगे अब आप आगे मार्केट के अंदर क्या हो सकता है। और हमारा जो कैंडल के बेसिस के ऊपर जो हमारा व्यू था वो फ्राइडे के लिए थोड़ा बेरिश ही था, लेकिन हम लोगों ने आपको एक लेवल दे रखा था, आपको याद होगा कि हम 20 दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर 20 डेज़ का मूविंग एवरेज जो है, जो कि हम लोगों ने डिस्कशन किया था हमारी लास्ट वीडियो के अंदर, वो हमारा एक सपोर्ट बन के रहेगा। जब तक उसके नीचे मार्केट नहीं जाता हम फर्दर शॉर्ट नहीं कर सकते as per the price action. तो यहाँ पर डाटा पॉइंट्स और चार्ट दोनों अलग अलग चीज़ें होती हैं, और जब दोनों का कॉम्बिनेशन एक साथ मैच हो जाए ना, तब आपको समझना चाहिए कि आपके लिए बहुत मतलब बेस्ट अपॉर्चुनिटी हो चुकी है। तो यहाँ पर हम दोनों चीज़ों को डिस्कशन करते हैं। डाटा जो है मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि डाटा जो है 80% टाइम काम करता है। तो हमको यहाँ पर ओवरऑल जो देखना है कि कौन से वक्त ऐसा सिनारियो बन रहा है कि यहाँ पर डाटा पॉइंट्स प्लस चार्ट दोनों दोनों एक ही तरीके इसका व्यू दे रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने देखना देखा फ्राइडे को, मैं आपको चार्ट पे लेके चलता हूँ फटाफट से। तो चार्ट हम ओपन कर लेते हैं दोस्तों। ओके, तो nifty का चार्ट आप देख सकते हो। तो nifty प्रेशर में रहा, जैसा कि डिस्कशन कर रखा था हम लोगों ने कि प्राइस एक्शन जो है ये बोल रहा था कि यहाँ पर ये वाला प्राइस एक्शन जो है ये बोल रहा था कि यहाँ पर आपका थोड़ा सा प्रेशर रह सकता है मार्केट में, लेकिन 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 हम लोगों का जो डिस्कशन था कि यहाँ पर 20 दिन का मूविंग एवरेज भी नीचे है, तो उसने भी यहाँ पे काम किया। मतलब ओवरऑल दोनों तरफ के दोनों तरीके के जो एनालिसिस थी उसने काम किया। 20 दिन के मूविंग एवरेज ने भी यहाँ पर काम किया और जो मार्केट था वो प्रेशर में भी रहा, लेकिन छोटी सी रेंज के अंदर घूमता रहा मार्केट और कंसोलिडेशन के अंदर पूरा दिन बिता दिया। अब देखते हैं दोस्तों फटाफट से आगे क्या हो सकता है और डाटा पॉइंट्स के अंदर यहाँ पर अगस्त सीरीज़ की डाटा पॉइंट के अंदर क्या देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर चीज़ों को समझना, चीज़ों को कड़ी बाय कड़ी कहते हैं ना, स्टेप बाय स्टेप जोड़ना, तब आपको समझ में आएगा कि मैं कहने की क्या कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि दोनों का कंक्लूजन जो है थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है आज के आ, मतलब वीडियो के अंदर। मैं आपको पहले ही क्लियर कर देता हूँ, इसलिए ध्यान से समझना, ध्यान से समझोगे शायद फिर आपको क्लियरिटी मिल जाएगी। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर ओवरऑल जो ट्रेंड है उसको वीक होने के लिए यहाँ पर 20 दिन का मूविंग एवरेज के नीचे मार्केट को क्लोज करना होगा। अभी तक वो क्लोजिंग हमको नहीं मिली है, ठीक है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ कि 20 दिन के मूविंग एवरेज के नीचे वो क्लोज होना ज़रूरी है, तो वो नहीं मिली है, तो हम फालतू में यहाँ पे शॉर्ट नहीं करेंगे। पहली चीज़ हो गई। तो प्राइस एक्शन के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, 20 दिन का मूविंग एवरेज।
दूसरी चीज़ इंपॉर्टेंट ये थी कि यहाँ पर ये जो मैंने आपको लास्ट वीडियो के अंदर ये ट्रायंगल पैटर्न दिखाया था, इसका जो ब्रेकडाउन होना है उसके लिए भी यहाँ पर मार्केट को इस बीस दिन के मूविंग एवरेज के आसपास ही है इसका भी ब्रेकडाउन, तो वो भी सेम हो गया लॉजिक के यहाँ पर इसका भी ब्रेकडाउन अभी नहीं हुआ है। अभी भी जो क्लोजिंग है मार्केट की वो इस ट्रायंगल के अंदर ही हुई है, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट था। तो दोनों चीज़ें हो गई। तो यानी कि चार्ट के ऊपर अभी भी मार्केट में चार्ट के ऊपर ये दिख रहा है कि अभी भी ना आपको शॉर्ट नहीं करना, ठीक है। दोनों चीज़ें हो गई, इंपॉर्टेंट थी। तीसरी चीज़ चार्ट के ऊपर हमने क्या देखी थी कि यहाँ पर जो हमारा पोजिशनल लेवल है, पोजिशनल लेवल हमारा कहाँ पे आ गया था लास्ट वीडियो के अंदर, 19,615 के अंदर, ठीक है, स्पॉट 19,615। तो यानी कि इसके नीचे क्लोजिंग होनी चाहिए, ये भी नहीं हुई। तो चार्ट अभी नहीं बोल रहा है, चार्ट मैं आपको बता रहा हूँ, प्राइस और चार्ट अभी नहीं बोल रहा है कि आप शॉर्ट करो। क्लियर हो गई बात? तीन रीज़न आपको बता दिए, तीनों को तीनों अभी भी नहीं बोल रहे हैं कि आप शॉर्ट करो, पहली चीज़। तो हम अभी जो चार्ट पे दिख रहा है उसके हिसाब से ही हमारा अभी का भी व्यू है मंडे के लिए कि अभी शॉर्ट नहीं करना है। शॉर्ट करना है तो अब आपको समझ में आ चुका है किस कंडीशन में करना है, बीस दिन के मूविंग एवरेज के नीचे करना है, ये ट्रायंगल पैटर्न का जो ब्रेकडाउन है जब हो जाए तब करना है, या फिर जो हमारा उन्नीस छः सौ पंद्रह का जो लो है, जो अभी जो ये लेवल है, इस लेवल के नीचे क्लोजिंग मिल जाए तब करना है, अदरवाइज अभी नहीं करना है, ठीक है। तो ये तो हो गई आपके प्राइस की बात। ऐसा ही प्राइस हम फटाफट से डिस्कशन कर लेते हैं Banknifty के अंदर भी। तो Banknifty के अंदर भी देखो यहाँ पर एक ये लाइन मैंने खींची हुई है, ये लाइन अपने लेवल पे अपने चार्ट पे भी खींच लेना, तो यहाँ पर आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो Banknifty भी क्या कह रहा है, Banknifty भी यही कह रहा है कि भाई अभी जब तक आपको मार्केट का बीस दिन का मूविंग एवरेज के नीचे गया तो सही मार्केट, लेकिन क्लोज नहीं किया, वहाँ पे रिकवर आ गया, रिकवरी आ गई मतलब वहाँ पे, और फिर वहाँ पे मार्केट ने क्या किया, बीस दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग दे दी। तो ये मतलब अभी भी जो है ठीक है, आ, मतलब ऊपर कैंडल अच्छी है, सब कुछ मतलब बेरिश कैंडल मतलब है ये, आ, अच्छा सेलिंग प्रेशर ऊपर है, लेकिन सेलिंग प्रेशर को अगर सच में बहुत अच्छा है तो उसको मार्केट को तोड़ देना चाहिए, और उसको तोड़ने के लिए बीस दिन का मूविंग एवरेज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, nifty Banknifty दोनों के अंदर। तो यहाँ पर दोनों के दोनों जो है अभी बीस दिन मूविंग एवरेज के ऊपर खड़े हैं और नीचे से थोड़ी बहुत रिकवरी आई है। अब ये थोड़ी बहुत रिकवरी जो है वो एक बाउंस लेकर आ सकती है, ठीक है, ये मेरा मानना है। अब वो बाउंस कैसे आएगा वो मैं समझा देता हूँ आपको। जैसे ही ये वाला कैंडल का जो हाई है जब कटेगा, ठीक है, जो लास्ट कैंडल बनी है जब उसका हाई कटेगा तब आपको एक बाउंस दिखेगा मार्केट के अंदर, जो कि मार्केट को आप Banknifty के मार्केट को आपका लेके आ सकता है कहाँ तक, यहाँ तक। क्लियर हो गई बात, छियालीस हज़ार दो सौ तक।
पोजिशनली। तो इसका हाई कटने के बाद इसके दो टारगेट निकलेंगे, सॉरी, एक तो छियालीस हज़ार दो सौ लास्ट है और उससे पहले आपको ये यहाँ पर भी कंसोलिडेशन हुआ छियालीस हज़ार पचास, ठीक है। बस आपको ये जो हाई है इसके कटने का वेट करना है एंड then positionally आपको यहाँ पर ये छियालीस हज़ार तक का और छियालीस हज़ार दो सौ ये एक रेंज बन गई, यहाँ तक का बाउंस मिल सकता है, पोजिशनली बात कर रहा हूँ, ठीक है। और अब बात फटाफट से कर लेते हैं प्राइस एक्शन के ऊपर ही, पंद्रह मिनट के ऊपर भी। तो पंद्रह मिनट के ऊपर आपको एग्जैक्टली समझ में आ जाएगा मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो दोस्तों, यहाँ पर मार्केट के अंदर एक पंद्रह मिनट के ऊपर आपको एक ट्रेंड लाइन भी दिखेगी, ये देखो, ठीक। तो अब इस ट्रेंड लाइन का जो है ब्रेकआउट हो चुका है, ठीक है, ब्रेकआउट इस ट्रेंड लाइन का हो चुका है। और अब इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट के होने के बाद प्राइस ने जो है अपसाइड रिकवरी दिखाई है। This is why I am telling to all of you कि यहाँ पर अभी भी शॉर्ट नहीं करना है जब तक कि सारी की सारी कंडीशंस मैच ना कर जाएं। तो प्राइस एक्शन जो है वो अभी भी यही बोल रहा है कि भैया आपको अभी भी शॉर्ट नहीं करना, पंद्रह मिनट पे भी यही चीज़ बोल रही है। देखिए यहाँ पर जो मार्केट वीक था वो इस ट्रेंड लाइन के भरोसे था। पंद्रह मिनट के ऊपर जैसे जैसे इस ट्रेंड लाइन के आसपास टकराती थी मार्केट, सेम तरीके से मार्केट नीचे की तरफ जाती थी, लेकिन अब इसको ब्रेकआउट हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर अब मंडे के लिए Banknifty के अंदर स्पेशली क्या करना पड़ेगा आपको, अब यहाँ पर ये क्योंकि ये हो चुका है ना अब ब्रेकआउट, तो अब आपको क्या करना है, और एक नई ट्रेंड लाइन बनेगी यहाँ से, ये लो, ए इस तरीके से, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या है, इस ट्रेंड लाइन के ये पहला लो और दो लो, दो लो अगर मिला दोगे आप तो आपको एक ट्रेंड लाइन दिखेगी। तो अब इस ट्रेंड लाइन के भरोसे आपको चलना है, जब तक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर है आपको शॉर्ट नहीं करना है, ठीक है, क्लियर हो गई बात। तो यहाँ पर तो ये ट्रेंड लाइन आप एक्सटेंड कर लीजिएगा, जब तक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर है आपको शॉर्ट नहीं करना और आपको लॉन्ग में ही रहना है। टारगेट्स क्या निकल जाएंगे पंद्रह मिनट के ऊपर। एक इंपॉर्टेंट लेवल है ये वाला जो हाई है, ये वही हाई है जो हमने अभी डिस्कशन किया। इसके ऊपर जो है आपको मार्केट आराम से ये वाला टारगेट तो आपको दिखाई देगी जो इसका इम्पॉर्टेंट रेसिस्टेंस है पैंतालीस आठ सौ, और पैंतालीस आठ सौ के बाद जो है आपको छियालीस हज़ार बासठ। तो पोजिशनली और पंद्रह मिनट के चार्ट के ऊपर किस तरीके से काम करना है वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है purely on the basis of price action. Bank Nifty के अंदर हमने डिस्कशन कर लिया है। पंद्रह मिनट के ऊपर अगर आप देखोगे nifty को भी, तो nifty भी जो है आपको इंपॉर्टेंटली यही चीज़ बताएगी जो Banknifty बता रही है। तो Banknifty और nifty दोनों सेम पैटर्न के ऊपर सेम तरीके से फ़िलहाल चल रहे हैं, तो ये काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर भी देखो आप, तो ये वाली ट्रेंड लाइन जो है वो ब्रेक आउट हो चुकी है ऊपर की तरफ। और अब अगर मार्केट, अब ध्यान से समझना, अगर मार्केट सात सौ दस, सात सौ दस ये जो रेसिस्टेंस था फ्राइडे के लिए जो आपको Telegram channel के ऊपर दिया गया था, सात सौ दस का लेवल ब्रेक मतलब होते के साथ ही आपको इमीडिएटली फिर 820 तक के टारगेट मिलेंगे। बाय the way, जब live market चल रही थी तो यहाँ पर आपको साफ-साफ बताया गया था, रिमाइंड कराया गया था कि भाई यहाँ पर सुबह मार्केट जब ओपन हुई थी तो आपको यहाँ पर हमारे Telegram channel के ऊपर लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है दोस्तों। यहाँ पर बताया गया था आपको कि यहाँ पर रेसिस्टेंस जो है 720 था, तो मतलब मार्केट ने हाई लगाया फ्राइडे को, ये फ्राइडे के लिए था तो फ्राइडे को हाई लगाया यहाँ पर उन्नीस हज़ार छः सौ पचानवे का, ठीक है। और फिर मार्केट में जब 20 दिन के आसपास मार्केट घूम रहा था 11 बजे के आसपास, तब भी आपको रिमाइंड कराया गया था दो बार, बल्कि रिमाइंड कराया गया था यहाँ पर कि 20 दिन के मूविंग एवरेज के आसपास जो है सपोर्ट है। तो यहाँ पर ये इस तरीके से एक तरीके से आपको हेल्प मिल जाती है। यहाँ पर हम कभी भी अपने किसी भी यूट्यूब या फ्री Telegram channel के ऊपर कोई भी टिप या कोई भी कॉल नहीं प्रोवाइड करते हैं, बस आपको हेल्प मिलती है, एक हैंड होल्डिंग होती है जो आपको यहाँ पर हेल्प कर सकती है। तो हमारे इस चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो। साथ में हमारी एक एडवाइस भी है कि हमारा कोई भी वीडियो जो है वो केवल और केवल एक एजुकेशनल पर्पस और लर्निंग पर्पस के लिए ही बनाया गया है। यहाँ पर कोई भी किसी भी टाइप की रिकमेंडेशन या कोई भी टिप हमारे वीडियो या Telegram channel के ऊपर प्रोवाइड नहीं की जाती। कोई भी ट्रेड लेने से पहले, कोई भी ट्रेड प्लेस करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की ज़रूर कंसल्ट करें। कोई भी ट्रेड में लॉस या प्रॉफिट होने पर हम किसी भी तरीके से उसके लिए ज़िम्मेदार नहीं है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फाइनली हम चलते हैं अब अपने, ये पंद्रह मिनट पर मैंने आपको डिस्कशन कर लिया nifty Banknifty दोनों। अब फटाफट से हम चलते हैं अपने एनालिसिस के ऊपर। तो एनालिसिस में क्या कर, डाटा पॉइंट्स के ऊपर, डाटा पॉइंट्स क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। डाटा पॉइंट्स जो हैं वो 28 तारीख को जो बने, यानी कि अगस्त की पहली डे पे बने, तो वो अभी भी यही बोल रहे हैं कि एफ I लोग जो क्या कर रहे हैं वो शॉर्ट्स ऐड कर रहे हैं और लॉन्ग पोजीशंस क्लोज कर रहे हैं। तो मतलब ये एक वीक साइन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर समझना इस, इस चीज़ को, इसलिए कह रहा था मैं स्टार्टिंग में कि यहाँ पर थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो सक हो सकता है। क्या कन्फ्यूजन हो सकता है कि आपको डाटा पॉइंट दिखेगा वीक, लेकिन price एक्शन दिख रहा है कि शॉर्ट नहीं करना। तो यहाँ पर ओवरऑल क्या निकल के आ सकता है, अब मैं इसका समराइज कर देता हूँ। देखो यहाँ पर होता क्या है, एफ I I ना काम करता है पोजिशनली, ठीक है। एफ I I काम करता है पोजिशनली, वो ऐसा नहीं करता कि दो घंटे के लिए पोजीशन ली या फिर तीन घंटे के लिए पोजीशन ली या चार घंटे के लिए पोजीशन ली। तो पोजिशनली तो ये दिख रहा है कि भाई धीरे धीरे जो है डाटा वीक होता जा रहा है, ठीक है। अब कैसे, मैं आपको समझा देता हूँ। जो इन्होंने वेडनेसडे को काम किया, अपने शॉर्ट पोजीशंस ऐड करी और लॉन्ग पोजीशंस क्लोज करी, उसका इम्पैक्ट क्या आया? उसका इम्पैक्ट ये आया कि इनकी शॉर्ट पोजीशंस तो ऐसे के ऐसे ही हैं और लॉन्ग पोजीशंस अब धीरे धीरे क्लोज हो रही हैं। तो अभी जो लॉन्ग पोजीशंस हैं, अब ये पोजीशनली क्या कर सकते हैं? अगर इनका एक व्यू वीकनेस का है इनके डाटा पॉइंट के हिसाब से, तो पोजीशनली भी ये क्या कर सकते हैं, समझना ध्यान से। तो पोजीशनली ये कर सकते हैं कि ये मार्केट को थोड़ा सा ऊपर लेकर जाएं, जिसकी गुंजाइश हमको प्राइस एक्शन के ऊपर भी दिख रही है, लेकिन वहाँ पर अपने ये लॉन्ग पोजीशंस को क्लोज करते हुए चले जाएं, ठीक है, लॉन्ग पोजीशंस क्लोज करते हुए चले जाएं और शॉर्ट पोजीशंस को ऐड करते हुए चले जाएं। अगर ऐसा होता है अगले तीन चार दिन तक, क्योंकि पहला हफ्ता जो होता है किसी भी एक्सपायरी जो नहीं चालू होती है मंथली एक्सपायरी, उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो कंफ्यूज मत होना, बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना। यहाँ पर पहले हफ्ता जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अभी भी इस हफ्ते के चार दिन बकाया हैं। तो पहला हफ्ता जब ख़त्म होगा, जब ये पूरा क्लियरिटी मिल जाएगा, क्योंकि ये डाटा जो होता है वो पोजिशनली एफ I S काम करते बता दिया आपको। तो यहाँ पर अब अगर दो तीन दिन में बाउंस आता है, अगले दो तीन दिन में, जो कि एक्सपेक्टेड है प्राइस एक्शन के हिसाब से, तो आपको ये डाटा पे देखना पड़ेगा। क्या देखना पड़ेगा कि एफ I Is क्या कर रहे हैं, क्या अपनी शॉर्ट पोजीशंस इंक्रीज कर रहे हैं और क्या अपनी लॉन्ग पोजीशंस क्लोज कर रहे हैं। अगर ये होता है तो फिर हम एक रिवर्सल देख पाएंगे कुछ दिनों के बाद एज पर डाटा। लेकिन हमको दो तीन दिन या चार दिन जब ये काम कंप्लीट इनका हो जाएगा, तब हमको एक नेगेटिव कैंडल या वीक कैंडल भी दिखनी चाहिए चार्ट के ऊपर, और चार्ट भी हमारा वेरीफाई या फिर हमको चार्ट भी ये चीज़ वेरीफाई करके दे, क्या करके दे कि यहाँ पर वीकनेस आने वाली है मार्केट के अंदर, ठीक है, मेरी बात समझ गए। तो अभी हमको डाटा पॉइंट्स जो हैं वो ये कंफर्म करेंगे, तीन चार दिन के बाद कंफर्म करेंगे। इनकी जो इनिशियल एक्टिविटी है वो तो वीकनेस की तरफ बता रही है, ठीक है, लेकिन ये काम क्यों है, क्योंकि करते हैं पोजिशनली, तो इसीलिए हमको ये तीन चार दिन में इंडिकेशन मिलना शुरू हो जाएंगे कि ये ओवरऑल क्या चाहते हैं अगस्त मंथ के अंदर, ठीक है। तो वो हमको पहले वीक जब ख़त्म होगा तब हमको सिग्नल मिल जाएंगे प्रॉपर तरीके से, और ये डाटा पॉइंट्स मैं आपको डेली बेसिस के ऊपर भी दिखाता रहूँगा। तो ओवरऑल अभी सिनारियो और समराइज़ कर देता हूँ मैं अपने टोटल एनालिसिस को, ताकि आपको थोड़ी सी हेल्प मिल सके मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पर डाटा पॉइंट्स जो हैं वो टोटल अब ये बता रहे हैं कि थोड़ा सा मूड ख़राब हो रहा है एफ I I का, पहली चीज़, ठीक है। लेकिन यहाँ पर प्राइस एक्शन जो है वो ये बोल रहा है कि अभी दो तीन दिन जो है मार्केट को ऊपर के लेवल के ऊपर लेकर जाया जा सकता है। बात क्लियर हो गई। तो अभी ओवरऑल जो व्यू है वो यही है कि अभी जब तक हमारा ये price एक्शन अलाउ नहीं करेगा हम लोग अभी भी शॉर्ट नहीं करेंगे, ठीक है। डाटा जो है वो वीक बता रहा है, लेकिन हमको दोनों चीज़ों को कंबाइन करके देखना है। डाटा बता रहा है वीक, लेकिन क्या चार्ट बता रहा है वीक? नहीं बता रहा। तो यहाँ पर जब तक चार्ट भी वीक ना बताए तब तक हम दोनों हम लोग इंपॉर्टेंस किसको देंगे? चार्ट को ही देंगे, ठीक है। लेकिन मैं अभी थोड़ा सा कॉशियस हूँ करंट लेवल्स के ऊपर मार्केट के अंदर, क्योंकि डाटा जो है इस price एक्शन को अभी सपोर्ट नहीं कर रहा, जो अपकमिंग वीक के अंदर मुझे लग रहा है कि एक बाउंस आ सकता है। प्राइस डाटा जो है उसको यहाँ पर सपोर्ट नहीं कर रहा है। समझ में आ गई सारी बातें, सारी क्लियर क्लियर हो गई। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर एसएल के साथ काम करूँगा, क्वांटिटी भी कम रखूँगा, ठीक है, और कॉशियस माइंडसेट से काम करूँगा। मेरी बात क्लियर हो गई आपको? I hope every message is clear और फाइनल कंक्लूजन भी जो है वो आपको समझ में आ गया होगा। एसएल जो होगा मेरा, सारी की सारी जितनी पोजीशंस होंगी, मेरा एसएल 20 दिन का मूविंग एवरेज ही रहेगा, ठीक है। So we will wait for the next two और थ्री डेज ओनली, ताकि अपने को समझ में आ सके कि डाटा जो है क्या price एक्शन को भी सपोर्ट करना शुरू कर चुका है, अभी तो नहीं कर रहा, तो फिलहाल हम कॉशियस तरीके से ही काम करेंगे। I hope everything is clear. Video लंबा हो गया लेकिन थोड़ा कंफ्यूजिंग था, तो मैंने आपको ये चीज़ क्लियर भी कर दी कि मैं पर्सनली कैसे मार्केट को देख रहा हूँ फिलहाल। तो देखते हैं अब आगे तीन चार दिन के अंदर हमको क्या सिग्नल मिल जाते हैं, लेकिन अभी तो शॉर्ट नहीं करना price एक्शन के हिसाब से। तो price action is the priority और वो प्राइमरी होता है क्योंकि वो चार्ट पे चल रहा होता है, लाइव चल रहा होता है। So this is only my message. I hope आपको क्लियर हो गया होगा सारा मैसेज और आपको यहाँ पे पूरा कंक्लूजन क्लियर हो गया होगा। Thank you, thank you so much दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. मिलते हैं मंडे को अपने फ्री Telegram channel के ऊपर, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you, thank you so much again, thank you.